हलो दोस्तो स्वागत है आपका मेरे इस All-in-one चैनल में दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप इंडिया में बैटके कैनेडा में जॉब्स पास सकते हैं जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि जो लोग भी कैनेडा जाना चाहते हैं कैनेडा शिफ्ट होते हैं किसी रिलेटव के बात जाते है उसके पास कुछ पांचमेश né कोई शॉर्ट टम जॉब पकड़ ले जिससे कि जैसी आप क्यूंकि आपका वीजा लग चुक है आप वहां जाते हैं जैसी आप लैंड करते हैं तो आपके पास एक जॉब होती है एक सेक्यूरिटी होती है इस वीडियो में हम वही बात करेंगे कि जॉब कैसे पाना है किस तरह की जॉब की रिक्वारिमेंट है वहां पर और आप कैसे जॉब एप्लाइई कर सकते हैं जिससे कि जाने से पहले आपके पास एक आप परिचूनिटी रहे हमेशा जिससे कि आपो किसी भी डिपेंडेंट तो चलिए दोस्तों बात करते हैं इसके बारे हम पूरा कि कैसे आप कैनेडा में जॉब पा सकते हैं इंडिया में बैठे-बैठे जैसे कि आप सब जानते हैं कि जो कैनेडा में minnt है वो आप एक बहुत सकस्फुल इसकते हैं जिस तरह कि महाँ पर पैकेज हैं जिस तरह के जॉबस हैं जिस तरह की living condition है और आप सब जानते हैं कि सबसे बेस्ट लोकेशन है कोई भी बंदा जाना चाहता है कैनेडा तो उसको पता है कि वहाँ पे जो है काफी सारी opportunities है और market position of Canadian employment is very good उसके बाद से हम बात करेंगे कि अभी जो है जो software IT से related जितने भी jobs हैं वहाँ पे उनके लिए काफी अच्छी opportunities हैं तो इस वज़े से जो है जो लोगों की फर्स जो priority होती है वो Canada जाने के होती है अब हम बात करें Canada जाने के लिए क्या जो options हैं आपके बास क्या है अगर PR हैं तो सबसे best है PR भी जो है दो तरह की होती है एक होता है express entry program के थुरू होता है और दूसरा होता है provincial nominee program यह दो है PNP होता है और EEP होता है अब आप जो है PR किस level का किस तरह का लेते हो दोनों में से कोई भी आप लेते हो दोनों 5-5 साल के होते हैं इन बोथ दे केसे जो है वीजा जो है आपको 5 साल के लिए प्रोवाइट के जाता है और यह एक family visa होता है और PR status immigrant is allotted with rights and freedom equal to full Canadian citizen तो दोनों के दोनों में आपको जो rights होंगे जो freedom होगा वो बिल्कुल सेम होगा जैसे कि वहां के जो Canada का जो citizen है सेम आपको सारे rights मिलेंगे क्योंकि आपको PR मिला हुआ है अब express entry और PNP में एक single symbol सा difference है express entry अगर आप वीजा लेके जाते हो तो आप कहीं पर भी सेटल हो सकते हो Canada में लेकिन अगर आप PNP के थूँ जा रहे हो वीजा आपका 5 साल का ही है सारे आपको rights मिलेंगे बट आपको किसी particular province में ही मिलेगा तो ultimately क्या है कि अगर आप express entry के थूँ जाते हो उसके बाद से इंडिया से जॉब भी पकड़ लेते हो तो उस समय आपको यह restriction नहीं है कि मिलेको इसी particular province में मिलेको जॉब जी है या तो आपको आपको यह पता होना अच्छे कि महाँ पर आपरचुनिटी किस चीज की है एक तो सबसे ज़्यादा जॉपरचुनिटी वहाँ पर नर्सिस की है the job market for this profile is highly in demand और यह भी बताया है कि किस province में है उसके बाद से दूसरा जो है सबसे ज़्यादा डिमांड में हो है इंडियन डेंटिस्ट वहाँ पर उनको easily कहीं भी सेटल हो सकते हैं और आप अप्लाई करते हो फिर सीए की बहुत ज़्यादा रिक्वाइरमेंट है वहाँ पर तो यह वह फील्ड है या तो आपको उसके लिए प्रैक्टिस करनी पड़ेगी या अल्टिम के लिए काफी अच्छा स्कोप है इसमें आपको देखिए कि अलग अलग प्रोविंस बताएगें अलबर्टा न्यूफाउंड लैंड ओंटारियो इन सब में जो डॉक्टर्स की बहुत बहुत जाहर डिमांड है टीचर्स के लिए काफी अच्छा मार्केट है और लॉयर्स के लिए काफी अच्छा है अल्टिमेटली जाने से पहले आपको यह जूरू पता होना अच्छी है कि वहां पर जो है ऑपरिचुनिटीज किस-किस फील्ड में उसके बेसिक पर में अपना चेक करना है कि मैं किस फील्ड में ज्यादा सूटेबल हूं उसके एकॉर्डिंग म सारी उनकी information होती है और सबसे जादा reliable होता है क्योंकि इसमें सारी information authentic होती है इसमें massive dot of employers who are looking for the right candidate to fill up vacancy in their companies और इसमें क्या है कि आपको जो है जितने भी authentic search होगा और किसी भी company में आप select होते हैं इस database के तुरू then your employee will also submit an application for your immigration क्योंकि इसमें बड़े-बड़े employer होते हैं इस case में क्या होता कि अगर इसके थूरू आप express entry job pool के थूरू आपका selection होता है तो उस case में आपको बहुत ज़्यादा सहयता मिलती है क्योंकि आपका employer बढ़ा है तो आपके बहाफ पे भी application submit करेगा जिससे कि आपका आना और आपके वहाँ जाके stay करना आपका land करना सब easily हो जाएगा और आप easily जो है job join कर सकते हैं दूसरा जो है जो normally है easier बड़ थोड़ा से इसमें आपको क्या करना पड़ता है अपनी भी छानबीन करनी पड़ती है वो है आपका online job portals में क्या होता है कि सबस्यादा popular है आज इसमें कुछ fake employers भी होते हैं fake in the sense कि कोई बड़े employer नहीं हो तो बहुत छोटे होते हैं हो सकता है job का duration आपका हो सकता है एक मेने का दो मेने को कुछ mid size की होते हैं अब क्या करना है कि क्योंकि है free होता है आपने क्या करना है चेक करना है job मिलने के बाद भी आपको जो है उसकी जो है अपने friends है या किसी social networking site में जाके उसकी पूरी तहकीकात करना है even if you have got the job offer तब भी आपको इस सारा कुछ पता करना है क्योंकि यह उतने reliable नहीं होते हैं बट यह है कि बहुत अच्छा तरीका इससे क्या होता है कि 80% तो इसमें ठीक होता 20% जो गलत जो की fake लोग बैठे होते हैं उनसे अपने बचने उसके बड़े सारे तरीके होते हैं यह नहीं कि जैसी आपको job मिली job offer मिला बिना देखे पहुंच गया ऐसा कुछ नहीं होता आप उसको proper देखें उसके बारे मुसका website चेक करें उनको call करें उसके बारे में आप feedback देखें बहुत सारी website ऐसी हैं जो की feedback के लिए बनी हुई हैं उनका पता कर सकते हैं दूसरी बात है कि कई लोग उनने जॉब छोड़ी हो तो उनसे contact करके पता कर सकते हैं तो ultimately कहा है कि यह वाला जितनी में एक size आप इंडिया बैठे कर सकते हैं आपके पास job होगा आपके पास वहां का PR होगा और आप easily ज कैसे Canada में जाओ प्राप्त कर सकते हैं इंडिया में बैठे में दोस्तों अब आपको यह वीडियो पसंद है तो like, share, subscribe कीजिए और thank you for watching this video